हेलो बच्चा लोग, welcome to SSP, the finest and the easiest way to learn the concept, the channel and the place where you can feel the physics and then you realize that you are in ishq mohabbat with the subject. एक बहुत ही कॉमन मुद्दा बच्चा लोग, क्या सर हम 35 आउट ऑफ 35 PHYSICS में लेकर के आ सकते हैं? इसका जवाब है बच्चा पार्टी यस 100%। लेकिन आपको तीन बातों पर ध्यान रखना पड़ेगा और इस वीडियो को लास्ट तक देखना बच्चा। बहुत सारे पॉइंट ऐसे पॉइंट हैं जिन पर अगर आप फोकस अभी नहीं करोगे तो आपका, अगर आप नीट के स्टूडेंट्स हो तो उसमें भी प्रॉब्लम होगी, और अगर आप सीबीएसई TERM 1 के एग्जाम देने जा रहे हो और फिर इन मुद्दों पर फोकस नहीं कर रहे हो तो यू कांट गेट थर्टी, 35 में से 30 भी नहीं आ सकते, ठीक है। लेकिन अगर आप इन मुद्दों को बहुत ध्यान से समझोगे और मेरी बातों को बहुत दिल से फॉलो करोगे बच्चा, तो ट्रस्ट मी आसान है, लाया जा सकता है, आएंगे भी और आप में से ही बहुत सारे स्टूडेंट्स के आएंगे। लेकिन आपको थोड़ा सा अपना पैटर्न चेंज करना पड़ेगा। सो PHYSICS 35 आउट ऑफ 35, ये कैसे? तीन बातों पर हम डिस्कस करते हैं। हमारे मेन की पॉइंट्स जो होने वाले हैं वो पॉइंट्स कौन से हैं? वे ऑफ रीडिंग को चेंज करना पड़ेगा, दूसरा रिवीजन की प्रॉपर प्लानिंग, और तीसरा बच्चा लोग पी वाई क्यूज। या ऐसा समझ लीजिए कि डेली बेसिस पर जैसे आप खाना खाते हैं ना, उसी तरह से मेरे लाल बाल गोपाल, ये BABA SSP की तरफ से आपके लिए मंत्र है, ठीक है, मंत्र। और उस मंत्र का शॉर्ट फॉर्म याद रख लो, डब्ल्यू आर पी। अगले डेढ़ महीने तक, दो महीने तक, ऑलमोस्ट आपके कितने दिन बचे नहीं, अक्टूबर नवंबर में मे बी आपकी एग्जाम होने वाली, दो महीना तो बहुत ज़्यादा बोल दिया मैंने, बहुत कम समय है। तो कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए बच्चा, लेकिन आप इसे अपना सॉन्ग समझ लीजिए, फेवरेट सॉन्ग अरिजीत सिंह का गाना सुनते हैं, अरिजीत सिंह का गाना नहीं, आजकल तो जुबिन नौटियाल छाए हुए हैं, हाँ उनका गाना समझ लीजिए। बट कुछ भी हो जाए आपको इन मुद्दों से भटकना नहीं है, दैट इज डब्ल्यू आर पी। आपको वे ऑफ रीडिंग पर फोकस करना है, आपको अपना रिवीजन बहुत बेहतरीन करना है और पी वाई क्यूज करना है। बट कैसे, वो मैं आपको समझाता हूँ। तो देखिए, सबसे पहले बच्चा वे ऑफ रीडिंग PHYSICS पर अगर मैं बात करें तो मैंने यहाँ पर आपके लिए ना तीन बहुत बेहतरीन मुद्दे बनाए हैं। देखिए, सबसे पहला मुद्दा बहुत खास है। अभी हो ये रहा है बच्चा लोग कि आप लोग अगर PHYSICS के पढ़ने के अंदाज को पहले जैसा ही रखे हो, जैसे कि 11th क्लास में क्या करते थे, अब जो बच्चे 12th में आ गए, सीबीएसई TERM 1 है, एमसीक्यूज है, केस बेस्ड क्वेश्चन है, फिर असर्शन रीजन टाइप के क्वेश्चन है, ये सब सिर्फ फॉर्मूला पढ़ने से नहीं होगा। बात को समझिए, आपको सिर्फ फॉर्मूला अगर आप पढ़ रहे हैं तो फिर आप बहुत गलत कर रहे हैं, फिर आप आराम से पास हो जाएंगे, 15-20 मार्क्स आ जाएगा। लेकिन 35 और 35 मार्क्स लाने के लिए आपको डिटेल्ड कॉन्सेप्ट की जरूरत पड़ेगी। चाहे आप स्कूल से पढ़ रहे हैं, आपको मज़ा आ रहा है बच्चा लोग, ऑनलाइन क्लासेस पढ़ रहे हैं, मेरे लेक्चर से पढ़ रहे हैं, तो डिटेल्ड कॉन्सेप्ट पर जाइए, है ना। और इस चैनल के प्लेलिस्ट को अगर आप विजिट करोगे, 2018 में जो मैंने वीडियोस बनाए हैं बहुत बेहतरीन वीडियोस हैं। वन शॉट सीरीज़ की मैं बात बिल्कुल नहीं करूंगा अभी फ़िलहाल, बिल्कुल भी नहीं। क्यों? क्योंकि अगर आप वन शॉट पर जाओगे तो वो वन शॉट उन बच्चों को हेल्प करता जो बच्चे पहले से डिटेल्ड पढ़ चुके हैं। अगर आप डिटेल्ड नहीं पढ़े हो तो आपको पढ़ना चाहिए, जहाँ से भी अच्छा लगे वहाँ से, लेकिन डिटेल्ड प्लानिंग करो।
फॉर एग्जाम्पल अगर आपने कूलम्स लॉ पढ़ा, आपको सिर्फ याद है F is equal to K Q one Q two by R square. Capacitance आप पढ़ रहे हो, आपको सिर्फ पता है C is equal to A epsilon naught by D. तो ये प्रॉब्लम हो सकता है क्योंकि जब असर्शन रीजन के क्वेश्चन आएंगे तो वो आपको एक मस्त वाला कुछ भी यहाँ से उठा करके कुछ भी पूछ सकते हैं। सो आपको ये जानकारी होना चाहिए कि सी बराबर A epsilon naught by D आया कैसे और इसमें कंडीशन कौन कौन से हैं, एप्सिलॉन नॉट क्यों है, एप्सिलॉन नॉट की जगह पर एप्सिलॉन होगा तो क्या होगा। You guys are getting my point. F is equal to K Q one Q two by R square में के बराबर one upon four pi epsilon naught, epsilon naught ही क्यों है, एप्सिलॉन होगा तो क्या कंडीशन आएगी। तो डिटेल्ड बहुत ज़रूरी है। तो अगर आप सोच रहे हैं कि सिर्फ हम फॉर्मूला पे डायरेक्ट पढ़ ले रहे हैं बच्चा लोग, तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। आपको डिटेल्ड प्लानिंग करनी पड़ेगी। और इस चैनल के साथ अगर आप रेगुलर बेसिस पे BABA SSP को फॉलो कर रहे हो तो पाँच से छः में मैं रेगुलर क्लासेस ले रहा हूँ बच्चा लोग। फिर से मैं ये चीज़ कहूँगा, स्कूल के टीचर से समझ में आ रहा है, मज़ा आ रहा है, क्योंकि चांसेस कम होते हैं, तो वहाँ से ट्यूशन में पढ़ रहे हो बच्चा लोग तो वहाँ से, लेकिन ध्यान रहे पढ़ने का तरीका अंदाज ये होना चाहिए कि आपको हर एक कॉन्सेप्ट की डिटेलिंग आनी चाहिए, right. And the second point is, बहुत सारे बच्चों का कंसर्न रहता है सर एनसीईआरटी एग्जाम्पल एक्सरसाइज करना है, मैं बोलूँगा यस, hundred one percent, hundred one percent आपको करना चाहिए। पहला कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, दूसरा आपके मन में ये विश्वास रहेगा कि नहीं एनसीईआरटी में हमने ये जैसे पढ़ा कि electric field on the axis of dipole, तो हमें उसके क्वेश्चन आते हैं, हमने कूलम्स लॉ पढ़ा तो हमें उस किताब के क्वेश्चन आते हैं, इसीलिए बच्चा लोग ये आपको करना चाहिए। एट द सेम टाइम मैं ये कहूँगा कि अगर आप एडिशनल एक्सरसाइज नहीं करोगे तो चलेगा, क्योंकि एक एक मार्क्स से क्वेश्चन है और एडिशनल एक्सरसाइज के अंदर के जो क्वेश्चन हैं बच्चा लोग वो थोड़े से एडवांस फॉर्मेट के होते हैं, तो मुझे नहीं लगता कि सीबीएसई TERM 1 में वहां से क्वेश्चन आने के चांसेस है। बट अगर आप फॉर्मूले के अलावा डिटेल्ड कॉन्सेप्ट पर जाते हो तो कुछ अच्छे क्वेश्चन भी बेहतरीन तरीके से कर पाओगे। फिर से बच्चा लोग एक और मुद्दा मैं यहाँ पर क्लियर कर देना चाहूँगा, 35 out, out of 35 tough नहीं है तो बहुत आसान भी नहीं है। 35 आउट ऑफ 35 लाने के लिए आपका ये है ना एकदम परफेक्ट होना चाहिए, क्लियर एंड शार्प होना चाहिए, क्योंकि ये जो अब आपका TERM 1 का एग्जाम होने वाला है वो किस तरीके का पैटर्न है, नीट का पैटर्न है, जेईई मेंस का पैटर्न है, इसीलिए बहुत सतर्क तरीके से अगर आप पढ़ेंगे तो आ जाएगा। कुछ थोड़ी बहुत ऊपर नीचे एक दो मार्क्स तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, लेकिन अगर आप इस टेक्निक को फॉलो करोगे ना तो ही कुछ हो सकता है। इसलिए पहला बहुत खास मुद्दा है बच्चा लोग कि आपको डिटेलिंग कॉन्सेप्ट पर जानी है, बहुत बढ़िया। दूसरा, एनसीईआरटी एग्जाम्पल और एक्सरसाइज को एकदम मस्त कंठस्थ चार्ट लीजिए और बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन आते हैं। अगर तुमने डिटेल में पढ़ा है या मेरे लेक्चर से भी पढ़ते हो डेली, अभी तो हम तीसरे चैप्टर पर ही पहुंचे बच्चा, बट मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ आपके एग्जाम से पहले डिटेल्ड भी खत्म होगा एंड साथ ही साथ रिविजन भी मैं करवा दूंगा, ठीक है। और एग्जाम्पल और एक्सरसाइज आसानी से बनेंगे, सिंपल सिंपल फॉर्मूले पर क्वेश्चन आ जाते हैं। F is equal to K Q one Q two by R square, सीधा सीधा आर पूछ लेते हैं, ऐसे आपके टेक्स्ट बुक के अंदर ही मिल जाएगा, एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक के अंदर। सो उन्हें करना है, एडिशनल नहीं करोगे इट्स ओके, बट आपको ये करना है। फिर उसके बाद आता है आपको अपने हैंड रिटन नोट्स पर भरोसा होना चाहिए, उस पर फोकस करना है, और साथ ही साथ माइंड मैपिंग, ये चीज़ क्या होती है, एग्जाम्पल के तौर पर मैंने अभी कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाया था, बच्चा अगर नहीं देखा हो तो उसे देख लीजिएगा कि नोट्स कैसे बनाते हैं, खास करके सीबीएसई TERM 1 PHYSICS का। वो वीडियो देखोगे तो कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। मैं पॉइंट्स पर आता हूँ। जब आप चैप्टर 1 पढ़ रहे हो, PHYSICS में टोटल 7 चैप्टर हैं, चैप्टर 2 पढ़ रहे हो, तो उस चैप्टर के साथ साथ आपने जहाँ से भी पढ़ाई करी है, आपको जहाँ से भी आनंद आया बच्चा, तो आपने उसे लिखा है कहीं पर कि नहीं, प्रिसाइज तरीके से आपने लिखा है कि नहीं। अगर वो नहीं लिख रहे हो तो चालू कर दो। ऑनलाइन क्लासेस आप ले रहे हो बच्चा लोग, पढ़ रहे हो यहाँ से, तो डेली बेसिस पर हैंड रिटन नोट्स आपका होना चाहिए। इसका एक बहुत बड़ा फायदा ये होता है कि जब आप रिवीजन करोगे ना, तो रिवीजन में आपको बहुत हेल्प मिलेगी, ठीक है। इसीलिए आप इसको बहुत अच्छे से करिए एंड साथ ही साथ माइंड मैपिंग पर आपको फोकस करना है। What is this mind mapping? Chapter खत्म हुआ, आपने अच्छे से हैंड रिटन नोट्स बना लिया, तो माइंड मैपिंग का मतलब एक तरह से शॉर्ट नोट कि भैया चैप्टर 1 के अंदर इतने फॉर्मूले हैं, इतने कॉन्सेप्ट हैं और उसकी क्लैरिटी मुझे, मुझे एकदम अच्छे से है। पिक्चर क्लियर बच्चा? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो ये बात हो गई कि वे ऑफ रीडिंग में हम पूरी तरीके से डिटेलिंग पर जाएंगे, एनसीईआरटी की एग्जांपल एक्सरसाइज करेंगे एंड हैंड रिटन नोट्स पर फोकस करेंगे एंड माइंड मैपिंग भी सर जरूर बनाएंगे। और जो भी बच्चा बनाएगा वो प्लीज़ कमेंट सेक्शन के अंदर लिखना कि yes Baba SSP we are going to do this, your mantra या फिर आपका मेडिसिन हम खाने जा रहे हैं। और अगर जो बच्चा नहीं करेगा उसे भैंसों वाला इंजेक्शन लगेगा, ठीक है। LIVE CLASS के अंदर आपको आकर के डांटेंगे, इसलिए प्लीज़ इन सभी चीज़ों पर फोकस करना है। चलिए दूसरे मुद्दे पर चलते हैं। दूसरा मुद्दा है रिवीजन। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स को लगता है कि सर रिवीजन सिर्फ एग्जाम के कुछ दिन पहले का जो समय होता है उस वक्त किया जाता है, या चैप्टर पूरा हम पढ़ लें सर उसके बाद हम रिवीजन करें सर। ये गलत है। एक रिवीजन वो होता है कि जब आप चैप्टर पूरा फिनिश कर लिए, 7 चैप्टर आपने पढ़ लिया तो रिवीजन कर रहे हो, वो रिवीजन को कहते हैं भौकाल रिवीजन। वो रिवीजन में उन बच्चों को मजा आता है जिन्होंने शुरू से बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ा है, और वो शुरू से जो बच्चा अच्छे तरीके से पढ़ा है वो अपने डेली रूटीन में, डेली बेसिस पर इसी चीज़ को फॉलो करेगा। आपको करना क्या बच्चा, मैं बहुत सिंपल तरीके से बताऊं। आपने आज एक टॉपिक PHYSICS में पढ़ा, मेरे ही लेक्चर की मैं बात करता हूं। आज सपोज अगर मैं कॉम्बिनेशन ऑफ सेल आपको पढ़ा है, तो वो कॉम्बिनेशन ऑफ सेल के लिए यार आप पूरा खत्म करने के बाद, लेक्चर खत्म करने के बाद सेल्फ स्टडी के अंदर ही इंक्लूड कर सकते हो आप उसको। क्या आपके पास में 30 मिनट नहीं है? पूरे दिन में आप इंस्टाग्राम के ऊपर इतना समय निकाल देते होंगे, या पूरे दिन में आप दोस्तों के साथ एक कप चाय पीने कहीं निकल जाते होंगे, रखड़ने में निकल जाते होंगे, अपनी वाली के साथ वक्त बिता लेते होंगे, सही बात है ना, अपने वाले के साथ चले जाते होंगे, एक्टिवा के पीछे चले जाते होंगे, बट दैट्स द फैक्ट। तो अगर आप ये सब कर रहे हो और बोल रहे हो कि सर 30 मिनट हमारे पास नहीं है सर, कैसे करें सर, स्कूल भी है sir, sir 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 जाना भी होता है सर, ट्यूशन भी जाना होता है, तो फिर तो बच्चा नहीं हो पाएगा। लेकिन अगर आपने ये सोच लिया कि यस यू कैन 100%। आप सोच लोगे तो आपको टाइम मिल जाएगा डेली बेसिस पर रिवीजन करने का। बहुत सिंपल है बच्चा, डेली जितना पढ़ाया गया, जित-, जो आपने लिखा है उसको एक बार सोने से पहले रिवाइज कर लो। मैं बोलता हूँ सोने से पहले एक बार रिवाइज कर लो, और साथ ही साथ 30 मिनट के अलावा आप 15 मिनट और निकालिए। ये सर किस लिए? ये चीज़ तो है आपको याद करने के लिए जो आपने पढ़ा, और ये जो चीज़ है 15 मिनट बच्चा, ये किसके लिए मैं आपको बताता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ध्यान से करना। ये है बच्चा OMR की प्रैक्टिस। क्यों ये ज़रूरी है समझ पा रहे हो ना? अगर आप शुरू से ही OMR की प्रैक्टिस करने लग जाओगे, आप रोज के 10 से 12 PHYSICS के क्वेश्चन करो बच्चा लोग, LIVE CLASSES के अंदर ही 7-8 सवाल मेरे हो जाते हैं, वो करो और उसके बाद में OMR sheet आप मार्केट से लेकर के आ जाओ और डेली बेसिस पे 7 8 10 क्वेश्चन अपने सामने रखो कि भैया मेरे ये 7 8 8 क्वेश्चन है, मैं हर क्वेश्चन पे कम से कम 1 मिनट लूँगा या लूँगी, और उसके बाद नॉट लूँगी लूँगी, ठीक है। <laughs> बच्चा पार्टी के साथ साथ बच्ची पार्टी भी हमारे क्लासेस देखते हैं ना, हाँ धन्यवाद, तो उनके लिए, ठीक है, लूँगी नहीं कहा हमने। तो बच्चा लोग क्या करना है आपको प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि लास्ट लास्ट में क्या होता है, कई बच्चे ऐसे ऐसे कर देंगे तो आप लोग जानते ही हो क्या हो जाता है ना, ये यहाँ पर तो हमारे दी ब्रोगली साहब का कुछ लॉ लग जाता है। तो बच्चा लोग इसको ऐसे अंदर से मस्त भरिए, इसकी प्रैक्टिस करिए, जितने क्वेश्चन पे आप जितना कम समय लेंगे धीरे धीरे आपकी इंप्रूवमेंट होगी, और आप में से बहुत सारे बच्चे जेई नीट की तैयारी तो कर ही रहे हो, तो उसके लिए भी ये काम हो जाएगा। इसीलिए 30 मिनट डेली निकालो बच्चा, you can and you will. मेरे सारे बच्चा पार्टी रोमन रेंस की तरह हैं, शील्ड वाले, ठीक है, you can and you will, yes sir we can and we will, 100%। चलो बहुत बढ़िया, तो ये चीज़ करनी है आपको, ठीक है। तो रिविजन, अब उसके बाद हमारा नेक्स्ट फंडा क्या है, आ जाइए PYQs, previous year question. The moment when you think बच्चा कि हमारा चैप्टर खत्म हो गया है, तुरंत के तुरंत बच्चा पार्टी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर स्ट्रिक्ट हो जाओ। हर साल सीबीएसई ने पिछले 10 साल का इतिहास अगर आप उठा करके देखोगे तो एक एक मार्क्स के सवाल पूछे हैं। जब आप उन्हें करने जाओगे तो आपको रियलाइज होगा कि पैटर्न कुछ इस तरीके का है। मैं ये नहीं कहूँगा कि वही सवाल डायरेक्ट आ जाएगा, क्योंकि इस बार तो पूरा चीज़ बदल गया है। पहले ऐसा था कि 5 ही एमसीक्यूज होते थे, बट वो एमसीक्यू था, पेपर तो हुआ ही नहीं जो एमसीक्यू बोले थे, लेकिन सिंगल चॉइस क्वेश्चन होता था, sorry not single choice question but सीधा शॉर्ट क्वेश्चन होते थे, तो वो एक तरह का एमसीक्यू जैसा ही पैटर्न हुआ। उसे आप करोगे बच्चा तो आपको आइडिया आएगा कि अच्छा चैप्टर 1 में ये लोग ये लोग पूछते हैं। और पहले का तो पेपर का पैटर्न ही ऐसा था कि जो बच्चे 10 साल का पेपर कर ले तो हो जाता था। इसी चैनल के प्लेलिस्ट को विजिट करोगे तो आपको एक प्लेलिस्ट में दिखेगा chapter wise previous year question. मैंने दो हज़ार बीस सॉरी उन्नीस से लेकर के बच्चा 2010 तक के सारे पेपर ऑनलाइन सॉल्व कराए हैं इस प्लेटफॉर्म पर, आप उसे देख सकते हो, ठीक है। या फिर आप देख सकते हो आपके पास में कोई भी बुक वगैरह पड़ी है तो आप वहाँ से कर सकते हो, बट ये आपको कंपलसरी करना चाहिए। चैप्टर वाइज अगर आप एमसीक्यू प्रैक्टिस करो तो वो बेस्ट है। और साथ ही साथ मेरे लाल बाल गोपाल सैम्पल पेपर भी आप ले लीजिए और सैम्पल पेपर के अंदर से हर एक चैप्टर के कौन कौन से क्या क्या क्वेश्चंस हैं उसको प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दो। And now you know that कि सैम्पल पेपर बुक आपके BABA SSP का भी अवेलेबल है ऑन अमेजॉन और इसकी प्राइस भी बहुत कम है बच्चा, ओनली 199। बट राइट नाउ अगर आप इसे परचेज करते हो तो हार्डली आपको 149 रुपीज़ का ही पड़ेगा। और इसे परचेज करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को विजिट कर लो बच्चा, या आपको जो अच्छा लगे, आपको सिर्फ PHYSICS लेना है तो ये प्राइस है। बट मैं आपको एक बात बताऊं, PHYSICS लोगे 149 पड़ेगा, थर्टी टू फोर्टी रुपीज़ आपका डिलीवरी चार्ज चला जाता है अमेजोन की वो, वो चीज़ है। तो आप अगर बंडल में ही लेते हो SSP sir का सारा PHYSICS के साथ केमिस्ट्री बायोलॉजी मैथ्स, तो हार्डली 500 रुपीज़ में पड़ता है बच्चा लोग, और उसमें भी कुछ डिस्काउंट मिल जाएगा। आप लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है तो वो करो। सैम्पल पेपर बहुत ज़रूरी है। अगर आप शुरू से ही चैप्टर ख़त्म करके पहले सैम्पल पेपर के अंदर के, अ, चैप्टर 1 के 7 क्वेश्चन या 8 क्वेश्चन या 10 क्वेश्चन करते हो, उसके केस बेस्ड क्वेश्चन करते हो, असर्शन रीजन के करते हो, तो सोचो ऐसे सैम्पल पेपर जब मैं ऑनलाइन कराने लगूंगा तब आपको एक अलग लेवल का मजा आएगा, है ना। इसीलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करना बहुत ज़रूरी है। सैम्पल पेपर करो बच्चा, और इन 3 मुद्दों पर फोकस करना जो मैं आपको बताया, दैट इज डब्ल्यू आर पी। इसे जपते रहिएगा आज पूरे दिन, way of reading, revision and previous year का क्वेश्चन। डन। चलो बच्चा, एंड सैंपल पेपर आप ले सकते हो। एंड साथ ही साथ एक सरप्राइज और आप लोगों के लिए है। याद रखना मेरे लाल बाल गोपाल, याद रखना मेरे ट्रू एसएसपीएन बच्चा पार्टी, हमने हर साल किया है और इस साल भी करेंगे, मचाएंगे भोकाल। सीबीएसई TERM 1 के अंदर बच्चा लोग मिल करके मचाते हैं, ठीक है। So see you all in the LIVE CLASSES। तब तक के लिए खुश रहें, मुस्कुराते रहें, मुस्कुराहट के साथ PHYSICS पढ़ते रहें। वीडियो पसंद आया है बच्चा लोग तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा ना, अपना प्यार जरूर दीजिएगा। प्यार मीन्स वो जो लाइक वाला बटन है ना, उसे दबा दीजिए। एंड साथ ही साथ जो खूबसूरत सी रेड वाली बटन है सब्सक्रिप्शन वाली, उसे भी दबा, दबा करके be a part of this family. So tata bye bye बच्चा party, love you all, thank you so much, take care.